गाजियाबाद जन्पत के लोनी बॉर्डर इलाके के आरे नगर में बाइक सवार दो बदमाशों ने एक युवक को गोली मार कर मौत की घाट उतार दिया और मौके से बेखोफ हो कर फरार हो गए मामले की जनकारी पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में ले कर पोस्माटम के लिए भेज दिया मामला लोनी बॉर्डर इलाके के आरे नगर कॉलोनी का है जहां 20 वर्षी शावेज नामक युवक को घर से कुछ दूरी पर बाइक सवार दो अग्यात बदमाशो ने शावेज के सिर में गोली मारी हुई मौके पर मौत इलाके में पहली संसनी मृतक के परिजनों द्वारा कुछ यूवक को के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज कराया गया है मौके पर पहुंची पुलिस जांच में जुटी है मृतक यूवक मेडिकल स्टोर संचालक का क पूरा मामला यह हुआ था दो पक्षों के पीच में लडाई हो रही थी उस वहे से चोटे वाले भाई ने सावेज ने उन दोनों का पीच बचाओ किया पीच बचाओ करने के बाद में वो चले गए अपना दुबारा में आने के आद में जब छोटे वाला भाई स्टोर से चाओ नाम का युनुस मैं ने आएल जानसे मानने की दोने के बाद मेरे चोटे वाले भाई ने सावेज ने उसने 11 सेकंड बात की जिसमें उसने ये बोला कि इस्टोर प्या कुछ बात करनी है लेकिन वह वह टाइम नहीं गया उसके बाद में जैसे उसका इस्टोर का टाइम हो रहा था जाने का इस्टोर के लिए इसे निकला इतने में मेरे बड़े वाले भाई भी आ गए जिनका नाम स्टोर के लिए निकला इतने इसके पीछे-पीचे मेरी ब eli asma और भाए आसिफ दोनों उसके सांपान सांथ नकिले जो बाई सुट्स से पहले असीफ के मकान के सामने बादिल ने आवाज दी सावेज भाई बोलके और उसके साथ में तीन लड़के और भी थे जो कि ये तीनों बाइक पे थे उन्होंने उसके सर पे गोली मार दी और मरतक की मौके पर ही मोत हो गई कलटाइज सारी को रातरी नौबजे लोणी बोडर थाना शेत्र के अंदरपुरी एरिया में शावेज नाम के एक युवक की कुछ लोगों ने गोली मान कर हत्या कर दी इस समद्ध में परवार ज़रों ने तहरीर दी थी तहरीर के अधार पे मुकत्मा कल रातरी को बंज़ग कर लिए गया है तहरीर आदिल नाम के वेक्तिता दो अग्याद वेक्तिम खिलाब दी गई थी आदिल शावेज का परोसी है इस समद्ध में अब्लिम करवाई की जा रही है